जी हाँ, अगर आप बैंकिंग सिस्टम चलाते हैं जैसे कि फ़ोन पे, गूगल पे, इंटरनेट बैंकिंग या पैसा लेन देन करने के लिए AEPS सिस्टम, तो आप सतर्क हो जाए और यह वीडियो जरूर पूरा देखें, नहीं तो ऐसा लूट जाएंगे कि आंसू भी कम पड़ जाएंगे। तो देखो, ये खेल शुरू होता है फेसबुक और व्हाट्सएप से। फेसबुक में जाकर आपका नाम, पता और भी बहुत कुछ जानकारी हासिल करते हैं। फिर आपके व्हाट्सएप में जाकर व्हाट्सएप स्टेटस चेक करते हैं और जैसे ही सारे जानकारी हासिल हो जाते हैं तब आपके साथ स्कैम करने का सबसे बड़ा खेल शुरू करते हैं। और यह स्कैम ऐसा बारीकी से होता है कि आपको भनक भी नहीं चलता। जी हाँ, अगर आप फ़ोन पे, गूगल पे या कोई भी बैंकिंग सिस्टम चलाते हैं तो आपको बुरी तरह से लूटा जाएगा, आपके बैंक खाता पूरी तरह से खाली किया जाएगा और यह सब आपके मर्जी से होता है। जैसे कि आप एक बैंकिंग सिस्टम चलाते हैं और वह बैंकिंग सिस्टम आपका एक AEPS पोर्टल है जो एयरटेल पेमेंट बैंक हो सकता है, Spice Money हो सकता है, पे नियर बाय हो सकता है या फिर फिनोमित्रा हो सकता है, यानी कोई भी बैंकिंग सिस्टम हो सकता है जिस पर आप पैसा लेन देन करते हैं और कभी ना कभी ज़्यादा पैसा रखते हैं। और दूसरी तरफ जो व्यक्ति स्कैम से चोरी करना चाहते हैं उसे किसी न किसी तरीके से मालूम पड़ जाता है कि कौन सा बैंकिंग सिस्टम चलाते हैं और आपके सिस्टम पर कितना पैसा है। फिर वह स्कैमर एक स्कैमिंग यानी हैक करने वाला ऐप आपके व्हाट्सएप पर डालते हैं और आप समझेंगे कि हमारे बैंकिंग सिस्टम का न्यू वर्जन आया है ऑफिस के माध्यम से, तो आप तुरंत ही हैकिंग ऐप को इंस्टॉल कर लेते हैं और आप जैसे ही इंस्टॉल कर लेते हैं आपका मोबाइल पूरी तरह से हैक हो जाता है। हैकर कोई भी कसर नहीं छोड़ता आपको लूटने में, क्योंकि आपके मोबाइल का सारे कंट्रोल हैकर के पास चले जाते हैं। मैं आपको एक और भी उदाहरण देता हूं, ऑलरेडी ऐसा हो चुका है। तो एक व्यक्ति है जो indusind bank csp चलाते हैं, वह CSP ऐप का नाम rdsp csp है, जिसके ऊपर कभी कभी अपडेट आते रहते हैं। इसी दौरान व्हाट्सएप के माध्यम से उनके पास indusind bank csp का एक एप्लीकेशन आते हैं जिस पर लिखा हुआ रहता है कि यह indusind bank csp का नया वर्जन है। नया वर्जन एप्लीकेशन को अपने मोबाइल में इंस्टॉल कर लेते हैं और दो दिन बाद जैसे ही वह अपने bank csp में कैश विदड्रॉल करते हैं तो देखते देखते कुछ समय के अंदर उसके bank csp से पचपन हज़ार रुपया चोरी हो जाते हैं। और यह ऐसा चोरी ना आप कुछ कर सकते हैं, नहीं पुलिस आपका कंप्लेंट लेगा, क्योंकि हमने खुद से परमिशन देते हैं चोरी करने का। तो फ्रेंड्स, ऐसा चोरी से बचना चाहते हैं तो आपको ध्यान रखना है कभी भी कोई एप्लीकेशन इंस्टॉल ना करें जिसके बारे में आपको जानकारी ना हो। ज़्यादातर अगर व्हाट्सएप के माध्यम से आपका कोई एप्लीकेशन आते हैं कुछ इस तरह से जिस पर एक अननोन नंबर यानी बिना जानकारी के नंबर हो, तो तुरंत ही वो ऐप को डिलीट कर दे या फिर वहां से निकल जाए।